नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग। आज जिस स्टॉक की बात करने वाला हूं ये एक PENNISTOCK है, मगर बड़ा ही जबरदस्त PENNISTOCK। मार्केट कैप सिर्फ 304 करोड़ का, करंट प्राइस 16.2 यानी कि 16.2 रुपीस का, जो कि बुक वैल्यू 16.3 के बिल्कुल आसपास है। और हाई इसने जो बनाया है 52 वीक हाई 24.8 का, तो उसके लिहाज से देखें करीब करीब, अ, 40% के आसपास इसमें इरोजन हो चुका है। और, अ, 52 वीक लो, अ, 15 रुपीज़ का है, तो बिल्कुल 15 रुपीज़ के आसपास आपको मिल रहा है, यानी कि अपने बिल्कुल बॉटम प्राइस पे इस समय मिल रहा है आपको। और R O C 12.7%, R O E 23.7%, जो कि दोनों ही बहुत अच्छे हैं। स्टॉक पी 5.07 है, जो कि इंडस्ट्री पी 14.1 के मुकाबले लगभग एक तिहाई है, यानी कि ये स्टॉक अगर इंडस्ट्री के एवरेज पी को भी टच करता है तो यहाँ से लगभग 3 गुना होने का मादा रखता है, यानी कि 200% का जंप आप इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डेट इस पर 285 करोड़ का है, तो डेट थोड़ा ज्यादा है इस पर, इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा, तभी ये एक PENNISTOCK है। Price to book value 0.99 rupees, मतलब बिल्कुल अपने बुक वैल्यू पर मिल रहा है आपको। और फ्री कैश फ्लो 2.27 करोड़ का, जो कि मामूली है। मैं आपसे ये बताना चाहूंगा कि इस बात का सिग्निफिकेंस यहाँ पर नहीं है कि डेट बहुत है, वो तो है ही, तभी ये PENNISTOCK है, नहीं तो आपको ये कहीं 100-200 रुपये का मिलता या 300 रुपये का मिलता। अ, इसके बराबर का सेल करने वाली बहुत सी कंपनियां हैं जो आपको तीन तीन चार चार सौ रुपये पर मिल रही हैं। अ, दूसरी बात बचती है कि इस स्टॉक को अभी क्यों लें। मैं आपको इस कंपनी का नाम दिखा देता हूं। इसका नाम आपके सामने आ गया है VISHWARAJSUGAR इंडस्ट्रीज। आप जानते हैं आजकल जितने भी शुगर इंडस्ट्रीज हैं उनमें एक टेलविंड है, क्योंकि सरकार ने ये फैसला किया है कि 2025 तक जो इथेनॉल उसका प्रोडक्शन सारे शुगर इंडस्ट्रीज को करना होगा, क्योंकि पेट्रोल में, अ, इसको मिलाना है इथेनॉल को, जिससे कि, अ, पेट्रोल का खर्चा नीचे आ सके और हम सेल्फ सफिशिएंट हो सके एज ए कंट्री। इससे इनकी प्रॉफिटेबिलिटी में एक भारी बढ़ोतरी होने वाली है। इसीलिए ये स्टॉक इस समय तो चुपचाप औंधे मुंह खड़े हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ ये स्टॉक्स, अ, अपने इथेनॉल प्रोडक्शन के कैपेसिटी को बढ़ा बढ़ाकर इन्होंने जो अभी बड़ा किया है, तो आने वाले समय में ये, अ, जब इसकी प्रॉफिटेबिलिटी में ज़बरदस्त वृद्धि होगी तो आप देखेंगे सारे स्टॉक आपको भागते हुए नजर आएंगे। जैसे ही सरकार की इथेनॉल ब्लेंडिंग की पॉलिसी आई, वैसे ही सारे स्टॉक्स में एक ज़बरदस्त दौड़ शुरू हुई। सन 2020 में मार्केट क्रैश से पहले इसकी कीमत होती थी लगभग 17 रुपये के आसपास। उसके बाद मार्केट क्रैश में गिरा और गिर कर पहुंच गया कितने पे, लगभग 4-5 रुपये पर पहुंच गया। वहां से देखिए कितनी ज़बरदस्त दौड़ लगाई है इसने और ये पहुंच गया है 43 रुपीज़ पर। कब? नवंबर 2021 के आसपास।
तो यहाँ से अगर चार रुपये से देखें तो ये करीब करीब ग्यारह गुना हुआ है, ग्यारह गुना, इलेवन एक्स हुआ है। वहाँ से फिर गिरावट है और वहाँ से करीब करीब इस समय आपको मिल रहा है सोलह रुपये पर, जो कि यहाँ से आप करीब मान सकते हैं एक तिहाई पर, एक तिहाई से थोड़ा ज़्यादा, तो पंद्रह सोलह रुपये पर आपको मिल रहा है। काफ़ी दिनों से ये पंद्रह सोलह रुपये के रेंज में ट्रेड कर रहा है। बीच में एक बार उठकर ये करीब चौबीस रुपये तक गया था, क्योंकि इसका पी अभी पाँच है, इंडस्ट्री पी अभी लगभग पंद्रह के आसपास है। तो सोलह से सोलह रुपये से अगर तिगुना देखें तो ये अड़तालीस रुपये तक जाता दिखाई देता है। पहले फोर्टी थ्री का लेवल इसने टच किया भी है। अब देखिए यहाँ से एक यहाँ पर बिल्कुल प्राइस स्टेबल हो गया है, यहाँ से नीचे नहीं जा रहा है प्राइस, देख रहे हैं। तो आप आप यहाँ से अब एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ऊपर जाएगा और 2023 से लेकर 24, 24 से लेकर 25, इस बीच में ये कहीं आपको मिनिमम, मुझसे अगर पूछें कि इसका मिनिमम प्राइस कितना होगा तो मैं इसको 16 गुना दो यानी कि थर्टी टू रुपीज़ का प्राइस देता हूँ। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट का गेन आपको आ सकता है। तो इस स्टॉक पर अपनी नज़र बनाए रखिए। इसने कभी सत्तर अस्सी का पीई भी टच किया था और अभी पाँच के पीई पर दिख रहा है। तो अगर अपने एवरेज पीई को भी टच करता है, जो इस स्टॉक का एवरेज पीई रहा है over the years five years का, वो करीब करीब एटीन दिख रहा है। अगर उसको भी टच करे तो ये लगभग साढ़े तीन गुना चार गुना होता हुआ दिखाई देता है। दिसंबर 2021 में 133 करोड़ का रेवेन्यू था, जो इस समय घट गया है। दिसंबर 2022 में 102 करोड़ का रेवेन्यू है, मगर देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 33 परसेंट था, वो बढ़कर उनचास परसेंट यानी कि 49 परसेंट हो गया है 33 परसेंट से। और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो नेट प्रॉफिट है वो एक उनतीस करोड़ का था, जो कि बढ़कर इस समय अड़तीस करोड़ 38 करोड़ का हो गया है। ईपीएस 1.57 से बढ़कर 2 हो गया है। यहाँ करीब करीब 40 परसेंट के आसपास का जंप है इसके ईपीएस में, और नेट प्रॉफिट में भी करीब करीब 30 परसेंट के आसपास का जंप है। एक न्यूज़ था कि इसने एक टेक्नोलॉजी डेवलप की है जिससे कि जो शुगर केन जूस है उसको ये प्रिजर्व करके रख सकती है फॉर द होल ईयर, जिससे कि किसी भी समय उस जूस से ये इथेनॉल का प्रोडक्शन कर सकती है, अल्कोहल बना सकती है, जिसको कि फर्दर कॉमर्शियल यूज़ में ऑटो इंडस्ट्रीज़ के लिए लाया जा सकता है। तो इस स्टॉक पर अपनी नज़र बनाए रखिए और इसको मिनिमम हंड्रेड परसेंट के लिए आप खरीद सकते हैं। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, ये एजुकेशन पर्पस के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। सिर्फ मेरा वीडियो देखकर आप इसमें कोई पोजीशन ना बनाएं, खुद स्टडी करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करने के बाद ही इसमें अपना एक पोजीशन बनाएं। जो लोग हमारे प्रीमियम मेंबरशिप में इंटरेस्टेड है उनके लिए मैं बता दूं कि लेफ्ट हैंड साइड पर लोअर कॉर्नर पर एक नंबर फ्लैश कर रहा है, इस पर आप अपना मैसेज दीजिए या हमें कॉल करिए। हम डेफिनेटली आपके प्रीमियम मेंबरशिप को यथाशीघ्र प्रोसेस करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।